क्या आप भी चाहते हैं matar paneer ki sabji बनाना? वो भी बिल्कुल टेस्ट में रेस्टोरेंट और ढाबे जैसा, वो भी घर के सामानों से। तो इस वीडियो को पूरा फुल वॉच ज़रूर कीजिएगा। Hello friends, amazing Amita kitchen में आप सबका बहुत बहुत swagat hai. आज हमारे kitchen में बन रही है मटर और पनीर की सब्जी, वो भी बिल्कुल रेस्टोरेंट और dhaba स्टाइल, उससे भी बेहतरीन, अब बिना हमारे काजू डाले हुए। तो इसके लिए पहले हमने पैन ले लिया, पैन में हमने दो tablespoon oil डाल लिया, साथ में हमने एक tablespoon butter डाला है और ये हमारा 400 ग्राम पनीर है। इसे बस हमें सेलो फ्राई करना है, इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, हार्ड नहीं करना है, बस इसे हल्का सा रेडिश होने तक ही इसे भूनना है। इससे पनीर का टेस्ट और स्वाद बहुत अच्छे से निखर कर आता है। कच्चे पनीर से ज़्यादा अच्छा भून कर ही आता है। तो मैं इसे हल्का सा सेलो फ्राई कर लूँगी, हल्का सा रेडिश होने तक अल्टी पल्टी करके उलट पुलट करके इसे फ्राई कर लूँगी। देखिए हमारा पनीर बहुत अच्छे से भुन गया है, ना ज़्यादा हार्ड हुआ है ना ज़्यादा रेड हुआ है, बस हल्का सा रेडिश हो गया है। इसे अब हम प्लेट में निकाल लेते हैं। जो हमारे चैनल पर न्यू है वो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन प्रेस करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर ले ताकि हमारा लेटेस्ट वीडियो मिल सके। हमने एक बाउल में वार्म वाटर ले लिया है, हल्का सा सुसुम पानी ले लिया है और उसमें सारे पनीर को ट्रांसफ़र कर देंगे, क्योंकि पनीर ऐसे बाहर रहेगा तो ये थोड़ा रबर जैसा हो जाता है। तो इसे हम गर्म पानी में डाल कर रख देंगे, इसे साइड हम रख देते हैं। और उसी पैन में जिसमें हमने पनीर फ्राई किया है उसमें हमने चार से पाँच प्याज ले लिया है। प्याज को हम रफली चॉप कर दिया है, बहुत महीन बारीक नहीं काटा है, मोटे-मोटे टुकड़ों में ही काट कर से थोड़ा सा सेलो फ्राई करेंगे, सौटे करेंगे। साथ में हमने दस बारह पंद्रह लहसुन की कलियां ले ली है, डेढ़ इंच अदरक लिया है और तीन चार हरी मिर्च ले लिया है। इसे भी हल्का सा सौटे कर लेंगे, वो भी लो मीडियम फ्लेम पर करेंगे, हमें हाई फ्लेम पर नहीं करना है। हाई फ्लेम पर करेंगे तो ये जल जाएगी। इसमें मैंने चार बड़े साइज के tomato ले लिए हैं और इसे भी हम सौटे कर लेंगे। बहुत इस तरह से भूनकर मसाले तैयार करने से जो हमारे मसालों का टेस्ट है वो बहुत अच्छे से निखर कर आता है। हल्का सा हम नमक डाल लेंगे, हाफ टीस्पून मैं नमक डाल रही हूँ बस पकाने के लिए, जो टमाटर प्याज है वो अच्छे से गल जाए।
उसके लिए ज़रा सा नमक डाल लेंगे। साथ में हम ढक कर इसे दो से तीन मिनट तक पकाएँगे जब तक हमारा बस tomato गल जाना चाहिए, प्याज अच्छे से पक जाना चाहिए। देखिए दो से तीन मिनट हो गई है, हमारे टमाटर अच्छे से गल गए हैं। और थोड़ा देर इसे हम गैस के फ्लेम को बंद करके इसे ठंडे होने के लिए रख देते हैं। ये ठंडा हो जाएगा तभी हम ग्राइंडर में डालकर इसे पीसेंगे। देखिए हमारा ठंडा हो गया है, इसे हम जार में निकाल लेते हैं। इसमें हम लोग दो टेबलस्पून के करीब पानी डाल देंगे और पानी डालकर हम इसे ग्राइंड कर लेते हैं एकदम फाइन प्यूरी में। प्यूरी तैयार कर लेते हैं। देखिए हमारी प्यूरी हो गई है तैयार। तो एक तरफ हम गैस पर कढ़ाई चढ़ा लेंगे, उसमें दो टेबलस्पून बड़े चम्मच से दो बड़े चम्मच हम oil डाल लेंगे। ये मैं सरसों तेल इस्तेमाल कर रही हूँ, आप रिफाइंड oil भी ले सकते हैं। इसमें एक टी टेबलस्पून हम butter डालेंगे, एक teaspoon हम खड़ा जीरा डालेंगे और कुछ खड़े गरम मसाले, एक बड़ी इलायची, तीन छोटी इलायची डाला है, एक टुकड़ा दालचीनी का, तीन चार तेज पत्ते डाले हैं और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाला है और एक चम्मच रेगुलर लाल मिर्च डाला है। बढ़िया सा कलर आने के लिए इसे हल्का सा भून लेते हैं एक सेकेंड के लिए, दो सेकेंड के लिए। जब ये भुन जाएगी तो इसमें हम लोग डाल देंगे तीन टेबलस्पून के करीब मैं धनिया पाउडर डाल रही हूँ। तीन टेबलस्पून हम धनिया पाउडर डाल लेंगे और इसे भी थोड़ा सा भून लेंगे हल्का सा और एक teaspoon हम जीरा पाउडर डाल लेंगे और इसमें साथ में डालेंगे एक teaspoon हल्दी डालकर थोड़ा सा चला लेंगे और उसमें डाल देंगे जो हमने प्यूरी तैयार की है ना, उसे डालकर अच्छे से मिला लेंगे। मिलाकर इसे थोड़ा सा थोड़ा सा हम इसे पकने के लिए दो मिनट के लिए पका लेंगे ताकि हमारा जो हमने प्यूरी डाली है वो अच्छे से मिल जाए और थोड़ा सा भुन भी जाए। इसलिए हम इसे थोड़ा सा चला लेते हैं दो मिनट। साथ में एक चौथाई कप हम पानी डाल लेंगे। जिस जार में हमने पीसा था ना, हमारे प्यूरी तैयार की थी, उसी जार में हम पानी लेकर इसमें डाल लेंगे और साथ में इसे थोड़ा मिला लेते हैं अच्छे से और इसे ढककर हम तीन से चार मिनट तक पका लेंगे।
ये हमारी दो मिनट हो गई थी तो मैंने चेक किया खोलकर तो अभी ठीक से नहीं पकी थी तो मैंने फिर ढक दिया है। ये देखिए बहुत बढ़िया से पक गई है और हमने इसमें पकने के बाद इसमें हमें मटर डालना है। ये देखिए मटर, ये भी ताज़ी मटर है, पर इसे मैंने ट्रिक लगाकर इसे पहले ही बॉईल कर लिया है। इससे हमें कम समय लगेगा बनाने के लिए, सब्जी बनाने के लिए। तो हमने सारे मटर को डाल दिया है, डालकर इसे चला लेंगे और ढक कर थोड़ा सा पक जाए। दो मिनट हमारा जब पक गया है तो उसमें हम पनीर जो हमने पानी में रखा था ना वार्म वाटर में, उसे निकाल कर उसे भी डाल देंगे इसमें। डालकर इसे ढक देते हैं। हम इसे दो मिनट के लिए पका लेंगे और ढक्कन हटाएँगे। उसके बाद इसमें हम अपने एक कप पानी डाल देंगे। आपको लगता है थोड़ा और ग्रेवी चाहिए आपको तो और पानी डाल सकते हैं आप। मैं एक कप डालूँगी, मुझे बहुत ज़्यादा पतला नहीं चाहिए। इसमें स्वाद के अनुसार हम नमक डाल लेंगे। आप अपने हिसाब से नमक डाल लीजिए कितना डालना है। और इसे ढककर हम चार से पाँच मिनट तक पका लेंगे। लो फ्लेम पर पकाएँगे, हाई फ्लेम पर नहीं पकाएँगे। पहले हाई फ्लेम कर देंगे उबाल आने के लिए, उसके बाद हम फ्लेम को लो कर देंगे। जब चार से पाँच मिनट हो जाएगी तो उसके ऊपर से ये मैंने लिया है मलाई, जो घर पे दूध आती है ना ताज़ी वाली, और उस पे जो ऊपर में छाली जमा हो जाता है, मलाई जमा हो जाता है, उसे ही मैंने लिया है। और इसे डालकर मिला लेंगे। उसके बाद इसमें दो टेबलस्पून हमने कसूरी मेथी लिया है, उसे भी हम डाल लेंगे। कसूरी मेथी से स्वाद बहुत अच्छा बढ़ जाता है। और एक teaspoon हम garam masala डाल लेंगे और इसे मिला लेते हैं अच्छे से। मिलाकर गैस को हम बंद कर देंगे। ये हमारी सब्जी हो गई है तैयार। बहुत अच्छे से ऊपर से मैंने धनिया पत्ते से गार्निश कर दिया है, चॉप्ड धनिया पत्ता से। आप यहाँ पर आप मिर्च का चीरा लगाकर और अदरक की जूलियंस को कट करके भी डाल सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा लुक आता है इसका। ऐसे भी हमारे पनीर का लुक बहुत अच्छा आया है। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती है तो please like, share and subscribe ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारा लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पहले मिल सके।